Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। Today we are going to do the answer of an important question from the chapter Footprints Without Feet. हाँ, इससे पहले भी हम लोगों ने Footprints Without Feet का important question, long important question किया था। Griffin was not a true scientist, ये हमने प्रूफ किया था। उसी चैप्टर का और एक लॉन्ग क्वेश्चन, ये भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। So let's start the question. What makes you think that Griffin was a lawless person? ठीक है, व्हाट मेक्स यू थिंक मतलब कहानी जैसे आपने पढ़ी, स्टोरी जैसे आपने पढ़ी, चैप्टर रीडिंग करने के बाद आपको ऐसा क्या लगता है, ठीक है। व्हाट मेक्स यू थिंक, क्या आपको सोचने पर मजबूर करता है या किस प्रकार से आप सोच सकते हो Griffin was a lawless person, कि Griffin एक लॉलेस पर्सन था। लॉलेस पर्सन कहने का मतलब लॉ माने मीन्स होता है कानून, ठीक है, लॉ, और लेस मीन्स कम या नहीं, ठीक है। तो लॉलेस पर्सन यानी कानून को लेस नहीं मानने वाला, कानून को कम मानने वाला, या बोलिए तो नहीं मानने वाला। आपने चैप्टर पढ़ा होगा, माने लेस तो बोल ही नहीं सकते हैं, वो नहीं मानने वाला ही था। तो वही हमें प्रूफ करना है। व्हाट मेक्स यू थिंक मतलब आपको बताना है कि क्यों आपको Griffin एक लॉलेस पर्सन प्रतीत होता है, ठीक है। और ये मैंने पहले ही बताया, एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Come to the answer. Many facts in the story prove that Griffin was a lawless person. बहुत सारे फैक्ट्स आप लोग देखे होंगे स्टोरी पढ़ने के दौरान, तो वो प्रूफ करते हैं कि Griffin was a lawless person, कि Griffin जो है वो एक लॉलेस पर्सन है, ठीक है। He did many anti social acts but he never felt guilty, ठीक है। He did many anti social acts. Anti social acts कहने का मतलब असामाजिक कार्य, कहने का मतलब जिससे समाज का कोई हित ना हो, जिससे समाज का हानि हो, वैसे कार्यों को हम लोग एंटी सोशल एक्ट्स कहते हैं, ठीक है। चलो ये तो हुआ, उसने एंटी सोशल एक्ट्स किया, मतलब जो समाज में या व्यक्ति के या किसी के भी हित में नहीं हुआ, but he never felt guilty, ये उससे भी बड़ी बात, मतलब ये उससे भी बुरी बात हो गई कि गलती भी कर रहे हैं और मान भी नहीं रहे हैं, ठीक है। एक होता है ना गलती करके चलो मान लिया भाई हाँ मुझसे गलती हो गई, ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो वैसी बात नहीं है, वो गलती करके मानता भी नहीं है, ठीक है। तो so we have to produce some instances from the chapter, हमें कुछ घटनाओं का वर्णन करना पड़ेगा अपने आंसर्स के सपोर्ट में, तभी जाकर हम ये प्रूफ कर सकते हैं कि Griffin was a lawless person. First, the very first thing, सबसे पहले उसने क्या किया देखिए, he set fire to his landlord's house. That means हमें यहाँ दर्शाना है उन इंसिडेंट्स को जो जो उन्होंने गलत एक्टिविटीज़ की, जिसके चलते ये प्रूफ हो जाए कि वो एक लॉलेस पर्सन था। तो सबसे पहले उसने क्या किया, जो उसका लैंडलॉर्ड था उसके घर को आग लगा दिया, ठीक है। मकान मालिक से उसकी बनती नहीं थी, झगड़ा हो गया और मकान मालिक भी उससे घर से निकालना चाहता था, ठीक है। तो इसी झगड़ा में, इसी झगड़े के कारण वो माने घर से भाग जाता है और भागते भागते वो क्या करता है, लैंडलॉर्ड के घर में आग लगा देता है। He ran away after making himself invisible, और भागने के क्रम में वो क्या करता था, अपने आप को इनविजिबल कर लेता था, यानी वो अपने जो उसने डिस्कवरी की थी उसका प्रयोग करता था और प्रयोग करने के बाद वो अपने कपड़े उतारता था जिससे कि वो इनविजिबल हो जाए, ठीक है। मतलब कपड़ा पहने रहेगा तो वो दिखाई देता था, लेकिन कपड़े इनविजिबल होने के लिए उसे अपने कपड़े उतारने पड़ते थे। That means he have to full naked, उसको पूरा तरह से मतलब बिना कपड़ों के होना होता था। तो अपने आप को इनविजिबल करके वो घर में आग लगा के, मकान मालिक के घर में आग लगा के भाग जाता है। Since he was without clothes, अब भाग तो गया बिना कपड़ों के बचने के लिए, क्योंकि उसने बचने के लिए कोई कपड़े नहीं पहने थे ताकि लोग उसे देख ना पाएँ। लेकिन the bitterly cold London air troubled him much, लेकिन इत्तेफाक से बोलिए या कोइंसिडेंस, उस समय ठंड का समय था, जैसा हम लोग के इधर नवंबर दिसंबर का महीना रहता है, तो लंदन की हवा भी काफ़ी ठंड थी, तो उसे काफ़ी परेशानी महसूस हुई। तो वो अपने आप को बचाने के लिए so he slipped into a London store, वो एक लंदन के स्टोर में चला गया, ठीक है, ताकि वहाँ जैसे मल्टी स्टोर बिल्डिंग होती है, वहाँ पर बहुत सारे जैसे फूड कोर्ट रहता है, ड्रेसिंग क्लोथिंग्स वगैरह के स्टोर्स रहते हैं, शूज़ वगैरह के स्टोर्स रहते हैं, तो उसी प्रकार से एक मल्टी स्टोर बिल्डिंग में वो चला गया लंदन के फॉर वार्मथ। वार्मथ मीन्स गर्म करने के लिए अपने आप को, यानी ठंड लग रही थी, एक तो ठंड का महीना और ठंडी हवा भी चल रही है और ऊपर से बिना कपड़ों के। There he stole clothes and food, वहाँ उसने क्या किया, फूड और कपड़े वो चोरी किए, मतलब पहले तो अपने आप को गर्म किया, कपड़े पहने और फिर रेस्टोरेंट वगैरह वहाँ गया, और क्योंकि सब स्टोर बंद था, वो इनविजिबल होके घुसा था, अच्छे से पूरा एकदम खाया पिया, ठीक है, सारा कुछ करने के बाद। तो यहाँ देखिएगा आप लोग वो कैसे मतलब गलती पे गलती करते जा रहा है, ठीक है। एक तो यहाँ पर वो घर में आग लगाया, वो तो गलती किया ही, दूसरा हम लोग देख रहे हैं वो लंदन स्टोर में भी जो घुसा सेकंड नंबर पे, वो मतलब अपने आप को गर्म करने के लिए ये भी चोरी छुपे घुसा, ठीक है, चोरी छुपे तो घुसा ही, साथ ही साथ चलो वहाँ घुस गया, उसके बाद फिर देखिए थर्ड नंबर पे हम लोग बोल सकते हैं वो कपड़े चोरी किया, फूड चोरी किया, ठीक है। इतना ही नहीं, his next victim was a shopkeeper of theatrical goods. तो वहाँ पर भी क्या होता है, वो जब लंदन स्टोर में चला जाता है तो अच्छे से वो अपने आप को ढकता है खाने पीने के बाद और आराम से सो जाता है, ठीक है, सो जाता है। तो यही उसने एक मिस्टेक कर दी। सुबह क्या होता है, जो वर्कर्स लोग होते हैं उस स्टोर के, उस बिल्डिंग के, वे जल्दी ही आ जाते हैं और तब तक Griffin सो के उठा भी नहीं था, तो वो पकड़ में आ जाता है। तो उसे पकड़ने के लिए वे लोग फिर से <clears throat> कोशिश करते हैं और फिर Griffin भागने के लिए वही ट्रिक अपनाता है। वो भागने के क्रम में अपने कपड़े और जो भी वो पहन के रखा था वो सारे उतार के फेंक देता है ताकि लोग उसे ना देख पाए। वंस अगेन, तो ऐसा होके वो फिर से एक बार इनविजिबल हो गया, फिर से उसे कपड़ों की ज़रूरत थी। Once again he stole the goods from there. तो इस बार उसने क्या किया, एक थिएटरिकल गुड्स वाले शॉप में, ठीक है, मतलब जो ड्रामा वगैरह का कंपनी वगैरह का ड्रामा वगैरह होता है तो उसका स्टोर जो होता है जहाँ पर बहुत सारे जैसे नकली मोच हुआ, नकली मुखौटा हुआ, नकली बाल हुए या नकली ड्रेस हुआ, इस प्रकार के जो ड्रेस सेंस वाले मटेरियल्स उस दुकान में मिलते हैं, वैसे दुकान में चला गया। और उसके बाद वहाँ क्या किया, once again he stole the goods, और यहाँ पर जाके उसने फिर से आ, मतलब आ, सामान की चोरी की अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को छुपाने के लिए। ही अटैक द शॉपकीपर, इतना ही नहीं, कपड़े तो वहाँ चोरी किए ही, ठीक है, बैंडेज वगैरह, चश्मा वगैरह, नकली नाक वगैरह, ये सब और विस्कर्स वगैरह, ये सब उसने अपने आप को डिस्गाइज करने के लिए चोरी किए थे। इतना से भी उसका मन नहीं भरा। He attacked the shopkeeper also from behind, उसने पीछे से शॉपकीपर को पर अटैक भी किया, ठीक है, लूट तो रहे हो, चोरी तो कर ही रहे हो, ऊपर से मतलब मारपीट भी करता है। इन द विलेज, उसके बाद वो शरण लेने के लिए वहाँ से भाग के शरण लेने के लिए विलेज आइपिंग में जाता है, विलेज ऑफ आइपिंग। वहाँ भी वो शांत नहीं रहता है, वो क्या करता है, he stole money from the clergyman's house, ठीक है, क्लर्जीमैन्स हाउस, क्लर्जीमैन्स हाउस कहने का मतलब ये चर्च के फादर, आप लोग समझ सकते हैं, चर्च के फादर, ठीक है, तो चर्च के फादर थे और उनके घर से इन्होंने Griffin ने चोरी की। When the people suspected him, और कितने देर बचता, ठीक है, बुराई का तो अंत होना ही है, तो ये एक वो पकड़ में आ जाता है, पकड़ में आ जाता है इन द सेंस कि लोग जान जाते हैं कि आखिर यहाँ चोरी हो रही है या बुरे काम हो रहे हैं, कोई तो यहाँ बाहर का है नहीं, बाहर में विलेज आइपिंग में Griffin ही आया है, तो सारा की सुई Griffin पर ही जाती है, ठीक है, और ऐसा करके पुलिस वगैरह को भी इन्फॉर्म किया जाता है, <clears throat> ठीक है, पुलिस पकड़ने आती है, लोग भी पुलिस का सपोर्ट करते हैं, लेकिन फिर वही ट्रिक Griffin अपनाता है, अपने कपड़े वो धीरे धीरे एक एक करके उतारने लगता है जिससे कि वो इनविजिबल हो जाए, और इनविजिबल होके क्योंकि पुलिस को इन्फॉर्म किया गया, लोग उसे पकड़ते हैं, ही गॉट एंग्री, वो पूरा गुस्से में आ जाता है एंड बीट देम, ठीक है, लोग इसे तो नहीं पकड़ पा रहे हैं या मार पा रहे हैं, लेकिन ये गायब होके क्या कर रहा है, लात घूंसों की बरसात कर दे रहा है लोगों पर और पुलिस पर। देयरफॉर, इसलिए हम लोग कह सकते हैं, we can say that Griffin was a lawless person, hence it is proof, ठीक है, तो ये प्रूफ होता है कि Griffin जो है एक लॉलेस पर्सन है, उन्होंने इतनी सारी जो है बैड एक्टिविटीज़ की, ठीक है। ही अटैक्ड शॉपकीपर, इसको हम लोग यदि फिफ्थ रैंक दे देते हैं, फिर विलेज आइपिंग में स्टोल मनी किया क्लर्जी मैन के हाउस में, इसको हम लोग सिक्स रैंक दे देते हैं, और फिर यहाँ पर people suspected him, he got angry and beat them, इसको हम लोग सेवेंथ नंबर पे रख सकते हैं, ठीक है। तो so you make some small sentences भी आप बना सकते हो यदि आप लोग चाहो तो, और आंसर को लेंदी करने के लिए। I think it is sufficient for your answer. So learners, इसी तरह से हमारे चैनल के साथ आप लोग जुड़े रहिएगा नेक्स्ट वीडियो के लिए। EDUWIZ PAWAN, and please like, share, subscribe our channel and press the bell icon to get all the notifications. Thank you.